हेलो एवरीवन, आज हम लोग इस वीडियो में कुछ महत्वपूर्ण पुस्तक को लेकर बात करेंगे। दोस्तों ये आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा और एक से दो सवाल हमेशा एग्ज़ाम में देखने को मिलता है और आगे भी मिलेगा। दोस्तों इसमें जितनी भी पुस्तक करवाया जाएगा कहीं आप लोग नोट जरूर कर लीजिएगा और एग्ज़ाम से पहले ये सारे बुक का जो राइटर है यानी जो लेखक है उनका नाम पूरा रट करके जाइएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जो भी राइटर है और जो जो भी वो पुस्तक को लिखे हैं सारे का सारे का मैं कैटेगरी में बांट दिया हूँ। दोस्तों महात्मा गांधी से अगर सवाल एग्जाम में पूछेगा तो उसका जो प्रमुख प्रमुख पुस्तक जो अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है उसी को इंक्लूड किया हूँ। तो पहला है the story of my experiment with truth. The story of my experiment with truth का पुस्तक जो है वो महात्मा गांधी का ऑटोबायोग्राफी है, याद रखिएगा। और ये मोस्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट रहेगा दोस्तों, आपके एग्जाम के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। दोस्तों इसका अगर हिंदी में नाम आए तो ये रहेगा सत्यता के साथ मेरा प्रयोग, ठीक है। और कहीं पर आपको ऐसे भी सवाल पूछा जा सकता है कि महात्मा गांधी का जो आत्मकथा है वो इनमें से कौन सा है, याद रखिएगा सत्यता के साथ मेरा प्रयोग। और अगर इंग्लिश में नाम आए तो the story of my experiment with truth, ठीक है। नेक्स्ट है हिंद स्वराज। हिंद स्वराज के भी लेखक है महात्मा गांधी और ये बुक आप लोग देख पा रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट दोस्तों सवाल एग्जाम में पूछा जाता है यंग इंडिया को लेकर। तो यंग इंडिया दोस्तों एक पत्रिका है यानी एक अखबार था, ठीक है, जो आप लोग पूरा सेम टू सेम जो उस टाइम का अखबार था उसी का पिक मैं लाया हूं ताकि आप लोग को ये भी याद हो जाए कि जो यंग इंडिया पत्रिका था ये कोई बुक नहीं बल्कि एक समाचार पत्रिका था। तो इसके भी लेखक कौन थे? महात्मा गांधी। तो महात्मा गांधी से दोस्तों तीन गो याद रखना है। पहला है सत्यता के साथ मेरा प्रयोग, जो उनका ऑटोबायोग्राफी था। ऑटोबायोग्राफी का मतलब होता है आत्मकथा, ठीक है। नेक्स्ट है हिंद स्वराज और थर्ड है यंग इंडिया। नेक्स्ट आगे चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है बाल गंगाधर तिलक के प्रमुख पुस्तक। दोस्तों ये जो पुस्तक है ये आपके एग्जाम में दो से तीन बार रिपीट हो चुका है, तो ये आपको याद रखना ही होगा। वो है गीता रहस्य। दोस्तों गीता रहस्य जो हम लोग का श्रीमद् भगवत गीता है उनको पढ़ने के बाद बाल गंगाधर तिलक ने उनके ऊपर छोटा-छोटा टिक्का बनाया है, ठीक है, यानी छोटे-छोटे पैराग्राफ बनाया है और उसको अपने भाषा में एक्सप्लेन करने का कोशिश किया है। तो गीता रहस्य पुस्तक के लेखक है बाल गंगाधर तिलक। दोस्तों नेक्स्ट दो गो पत्रिका बाल गंगाधर तिलक से हमेशा पूछा जाता है, एक है मराठा और दूसरा है केसरी। दोस्तों सेम टू सेम मैंने वही पिक लेने का कोशिश किया हूँ।
सवाल आपसे पूछेगा मराठा जो पत्रिका था उनके संपादक कौन थे या फिर लेखक कौन थे, तो बाल गंगाधर तिलक। नेक्स्ट दोस्तों मराठा से सवाल पूछा जाता है, जो मराठा समाचार पत्रिका था वो किस भाषा में था, तो याद रखिएगा जो मराठा भाषा है वो अंग्रेजी समाचार पत्रिका था। दोस्तों मराठी जो शब्द है वो आप मराठी से कंफ्यूज हो सकते हैं, इसीलिए मैंने पूरा आपको दिखाने के लिए, ताकि कंफ्यूज ना हो, इसके लिए मैंने आपको पूरा सेम टू सेम वही पत्रिका लाया हूँ, ठीक है। तो मराठा जो पत्रिका था वो अंग्रेजी भाषा में था और जो केसरी जो समाचार पत्रिका था वो आपका मराठी भाषा में था। यानी थोड़ा कंफ्यूजन है दोस्तों, आपको याद रखना है। मराठा जो समाचार पत्रिका है वो अंग्रेजी में था, केसरी जो समाचार पत्रिका था वो आपका मराठी भाषा में था। गीता रहस्य को तो आपको याद रखना ही होगा, ठीक है। आगे चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट दोस्तों हम लोग जो बुक देखेंगे वो है रविंद्रनाथ टैगोर का। दोस्तों रविंद्रनाथ टैगोर बहुत बहुत अपने टाइम में पुस्तक लिखे हैं, बहुत सारे पत्रिका का संपादन किए हैं। इसमें नो डाउट जो रविंद्रनाथ टैगोर थे वो बहुत ही बड़े यहाँ लेखक थे, जिनके कारण दोस्तों उनको नोबेल पीस नोबेल पुरस्कार भी मिला था, ठीक है, साहित्य के क्षेत्र में। दोस्तों सवाल पूछा जाता है गीतांजलि पुस्तक के लेखक कौन थे, तो गीतांजलि पुस्तक के लेखक थे रविंद्रनाथ टैगोर। दोस्तों ये भी आपका एग्जाम में दो बार रिपीट हो चुका है, आपको याद रखना होगा, ठीक है। दोस्तों नेक्स्ट आपसे सवाल में पूछा जा सकता है कि जो रविंद्रनाथ टैगोर की कौन सी ऐसी पुस्तक था जिसके बाद उसको नोबेल पुरस्कार दिया गया था, तो नोबेल पुरस्कार दोस्तों गीतांजलि उपन्यास के लिए ही दिया गया था, आपको याद रखना है। दोस्तों आप लोगों से एक आप क्वेश्चन है कि रविंद्रनाथ टैगोर को नोबेल पुरस्कार कब मिला था, आप लोग अगर जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, ठीक है। तो गीतांजलि पुस्तक के लेखक कौन थे, रविंद्रनाथ टैगोर। नेक्स्ट है दोस्तों काबुली वाला, काबुली वाला के लेखक कौन है, रविंद्रनाथ टैगोर, ठीक है। और नेक्स्ट आपका सवाल जो एग्जाम में एक दो बार पूछा गया है वो है गोरा। दोस्तों गोरा भी जो पुस्तक था वो रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखा गया था, तो आप लोग याद रखिएगा, मोस्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट आगे चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है द अनटचेबल, यानी दोस्तों जो छुआछूत था उसके बारे में लिखा है डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर, ठीक है। तो बाबा साहब अंबेडकर ने लिखा है द अनटचेबल, यानी जो छुआछूत उस टाइम पे, उनके टाइम पे कैसा था उनके बारे में लिखे हैं बाबा साहब अंबेडकर। नेक्स्ट है बहिष्कृत भारत, बहिष्कृत भारत के भी लेखक है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, ठीक है। और दोस्तों नेक्स्ट एक समाचार पत्रिका के वो संपादक थे, वो खुद एक लेखक थे, वो था मूक नायक। दोस्तों ये जो मूक नायक है ये आपके एग्जाम में पूछा गया है, तो आपको याद रखना है मूक नायक जो समाचार पत्रिका थे वो किसके द्वारा लिखा गया था, वो है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा, ठीक है। मोस्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट आगे चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों एपीजे अब्दुल कलाम की कुछ पुस्तक के, है ना दोस्तों। नेक्स्ट जो उनके जो सबसे बेस्ट बुक है दोस्तों विंग्स ऑफ फायर। दोस्तों विंग्स ऑफ फायर यानी अग्नि के साथ उड़ान, ठीक है। अग्नि के साथ उड़ान उसका प्रमुख प्रमुख पुस्तक है। और आपके एग्जाम में अगर एपीजे अब्दुल कलाम से कोई पुस्तक पूछा जाता है तो बहुत ही ज़्यादा चांसेस है कि यही पुस्तक पूछा जाएगा, ठीक है, विंग्स ऑफ फायर। नेक्स्ट है दोस्तों टर्निंग पॉइंट। टर्निंग पॉइंट भी उनका ही पुस्तक है और ये दोस्तों ये बेस्ट सेलर बुक है उनका, ठीक है। नेक्स्ट है दोस्तों इंडिया 2020, ठीक है। इंडिया 2020 के भी लेखक है एपीजे अब्दुल कलाम, ठीक है। तो दोस्तों ये आपका जो मैंने इस वीडियो में जितने भी बुक बताया है वो आप लोग ज़रूर पढ़ के जाइएगा, ये आपके लिए बहुत बहुत इम्पोर्टेंट है। दोस्तों आपको एक छोटा सा मैसेज देना था, आप लोग अगर इस मैसेज को सुन लेते हैं तो बहुत बहुत आप लोगों का बेनिफिट होगा। दोस्तों अभी आप लोग 6 सेमेस्टर में हैं और 6 सेमेस्टर को लेकर के Tayari Success ke यूट्यूब चैनल ने आप लोगों के लिए जो पीडीएफ है वो लॉन्च कर दिया है। और जिन लोगों ने भी अभी तक पीडीएफ नहीं लिया है और आप लोग पीडीएफ बाय करना चाहते हैं तो पीडीएफ ले सकते हैं दोस्तों। पीडीएफ पूरा बन के रेडी हो गया है। आप लोगों का कोर पेपर 13, कोर पेपर 14 और डीएसई पेपर 3 का पीडीएफ रेडी हो चुका है। दोस्तों तीन ही पेपर का एग्ज़ाम देना है और चौथा पेपर प्रोजेक्ट है जो आपको बना करके सबमिट करना है, ठीक है। और प्रोजेक्ट के बारे में भी आप अगर आपको देखना है तो उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि किस तरह से आपको बनाना है प्रोजेक्ट, ठीक है। तो अगर आप लोग ये दोस्तों पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आपको कांटेक्ट करना पड़ेगा। मैं आपको एक कांटेक्ट नंबर दे देता हूँ, उस नंबर पे आप लोग संपर्क कीजिएगा तो आप लोग पीडीएफ ले सकते हैं, ठीक है। दोस्तों नंबर है 8969050977। तो मैं फिर से एक बार बता देता हूँ नंबर 8969050977, ठीक है। इस नंबर पर आप कांटेक्ट कीजिए और पीडीएफ को बाय कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही है, मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।